हाँ तो सागत आप लोग का हमारे चैनल ड्रीमपीसी स्टोर पे आज हम लोग बहुत दिनों बाद अपने ग्राफिक काड की कुछ करन्ट प्राइसिंग की वीडियो लेकर आए इसके बारे में कुछ अपने बाद कुछ ग्राफिक काड स्टॉक अवेलेबल है इनके बारे कु जो सबसे बेसिक हमारा कार्ड है यह हमारा 610 ग्राफिक कार्ड है 2GB DDR3 में आता है इसको हम रेकमेंड किसी को नहीं करेंगे गेमिंग किसी भी आपके लिए खाली डिस्ट्ले कार्ड के काम के लिए इसकी कीमात है 2600 रुपिस अपिस और पेका लेकिन गेमिंग पर प्लस के नहीं होते है खाली डिस्ट्ले कार्ड है इसके बाद अगल थोड़ी बहुत गेमिंग एंट्री लेवल स्टार्ट करनी है तो हमारा बहुत ही डीडर 5 में 730 ग्राफिक कार्ड आएगा असूस का इसकी प्राइस ही 4300 इसमें बेसिक जीटी फाइव अपका 720p रेसलूशर पर वर्क कर जाएगा 30-40 fps पर गेमिंग आपकी यहां से इस कार्ट से स्टार्ट होती है इस बेसिक कार्ट से स्टार्ट नहीं होगी इसके उपर हमारा बहुत ही पॉपिलर एंवीडिया का 4GB DDR6 में कार्ड आएगा एंवीडिया का क्वाट्रो टी-4100 DDR6 इडिशन इसमें आप 1080 में गेमिंग स्टार्ट कर सकते हैं यह तीन मॉनिटर सपोर्ट करता है प्लस अगर आपको को 3D आप यूज करने से सॉलिड और आटो कैड माया 3ds Max तो इस कार्ड में अच्छी चले क्योंकि क्वाट्र एडिशन है और इसको एंवीडिया खुद मैनुफेक्ट्टर करता है 15,500 रुपे इसके बाद जो हमारा काड आएगा एंवीडिया में गेमिंग में वो है GTX 1650 4GB में आता है यह गीगाबाइट का डूल फैन इडिशन है इसकी कीमात है 15,500 रुपीस यह गेमिंग लिए आप इसको यूज कर सकते हैं यह कॉर्ट्रो से मान के चलिए 50 परसेंट ज स्टार्ट हो जाती है यह रेट रेसिंग नेबल होगा 8GB में होगा 3050 इसकी गेमात है 25,500 रुपीस 8GB में आप इसमें हाई FPS में अल्ट्रा क्वालिटी में गेमिंग स्टार्ट कर सकते हैं RTX का फीचर यूज कर सकते हैं 25,500 रुपीस में इसके बाद हमारा मोस्ट पॉपुलर में 12GB और इसको आप 1440P रेजलूशन 1080P रेजलूशन दोनों में यूज कर सकते हैं सबसे जादा बिखने वाला कार्ड है और RTX की परफॉर्मेंस अगर आप फीचर यूज करेंगे तो जादा परफॉर्मेंस हिट नहीं करेगी इसके बाद इसी का और पावरफुल मॉडल मि 3060 Ti 39500 में OC एडिशन गीगाबाइट का 1440P इजली हैंडल कर सकता है सारे फॉल अल्रा सेटिंग में यह आपको 39500 में मिल जाएगा 8GB गीगाबाइट का आज आते हैं 20 series का कार्ड में आ जाते हैं यह आपको अगर कम बजट में ज्यादा परफॉर्मेंस है तो आप 20 series का और यह 6GB में आता है लेकिन इसकी परफॉर्मेंस गेमिंग में 15-20% 3050 से जादा आती है तो अगर आपको बजट में कार्ड लेंगे तो 23,000 में बहुत ही अच्छा कार्ड है यह जो टैक का 2 fan में 23,000 मिल जाएगा 8X फीचर के साथ आता है अब आजाते हैं AMD के कार्ड के उप सपोर्ट है एंवीडी इतना पॉर्फोल नहीं लेकिन हार रेटरेसिंग सपोर्ट करता है 8GB के आता है 3060 के बराबर लगबग परफॉर्मेंस है यह आपको मिल जागा 24,500 का प्राइस में काफी डिफरेंस जैसे 32,500 है यह सेम परफॉर्मेंस 24,500 में मिल जागी 8GB का आता है और यह सेफायर में मिलेगा AMD में और इसके बाद इसी का हायर मॉडर आता है 10GB में आएगा RX 6700 इसकी परफॉर्मेंस 3060 के बीच में आती है इसकी कीमात है 32,500 यह 10GB का कार्ड है इसको आप 1440p मोनिटर में हाई रिफ्रेश रेट में यूज कर सकते हैं यह थे हमारे सारे कार् रजाड ग्रीज़्यक्ट कैर्ट जो सबसे आदा लीकने वाले कार्ड हैं मार्केट में रनिंग वह हमने आप kamuने आपको इस वीडियो में दिखा दहीं है यह हमारे GP जोक्रेंड कार्णब्सनेर जिनकी करें जार कारें 3,200 की करें आपको रइविल करी है तो यह कार्ट थै ह हमारे वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें फिर मिलेंगे बाबाइ कर दो कर दो कर दो